और himachal pradesh में एक बार फिर कहर बरपा है। मंडी के शैनुगौनी और खोलानाला गांव में बादल फटा, मौके पर पहुंची NDRF ने फंसे हुए 51 लोगों को बचाया। तो ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, बादल फटा और साथ ही NDRF ने फंसे हुए 51 लोगों को बचाया है। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। Himachal में कहर किस तरीके से बरप रहा है, तस्वीरें आपके सामने हैं। अब लोगों को बचाने का काम यहां पर जारी है। चाहे मंडी की बात करें, कांगड़ा की बात करें, प्रदेश में आपदा से लगातार नुकसान हो रहा है। और देखिए कितना मुश्किल है यहां से लोगों को निकालना। लोग अपना जरूरी सामान लेकर यहां से निकल चुके हैं। और ये देखिए तस्वीरें, ये वाकई भावुक कर देने वाली तस्वीरें हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने पूरी जिंदगी जोड़कर अपने लिए घर बनाया, लेकिन आज वो घर उनके रहने लायक नहीं है, या तो जमींदोज हो चुके हैं। तो ऐसे में यहां पर NDRF ने फंसे हुए 51 लोगों को बचाया। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। खोलानाला गांव में बादल फटा और उसके बाद यहां पर जो लोग फंसे हुए थे उन्हें बाहर निकाला गया। ये तस्वीरें आपके सामने हैं। तो कुल मिलाकर तस्वीर देखिए, इस समय himachal pradesh में मानो आफत कितनी बरस चुकी है कि अब लोगों के पास रहने की ना तो जगह है। खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता नितेश सैनी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नितेश, himachal pradesh में ये आपदा है, ये कहर है कि कम होने का नाम नहीं ले रहा है, लोग परेशान हैं। तस्वीरें हम देख रहे हैं, भावुक कर देने वाली ये तस्वीरें सामने आई हैं। फिलहाल क्या स्थिति?
जी हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ऑपरेशन खोखानाला से यहाँ से जो NDRF की टीम और जिला प्रशासन की टीमों द्वारा यहाँ पे 50 लोगों को यहाँ से रेस्क्यू किया गया है। मैं आपको बता दूं जो 22 और 23 अगस्त को मंडी जिला में भारी बारिश हुई थी, उसके बाद कुछ रास्ते यहाँ पे खोखानाला के समीप पूरी तरह से ध्वस्त हो चुके थे और पूरी दुनिया से खोखानाला का जो संपर्क था पूरी तरह से टूट चुका था। जैसे ही प्रशासन को इस बारे में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के निर्देशों के तहत सूचना मिली तो वहां पे प्रशासन और NDRF की टीमें पहुंची और उन्होंने वहां पे रेस्क्यू करीब करीब 50 लोगों को यहाँ से सुरक्षित निकाला है जी, और राहत शिविर में भेजा है।
आ, बिल्कुल नितेश, और तस्वीरें हम यहाँ पर लगातार दर्शकों को दिखा रहे हैं। नितेश, अभी भी देखिए आज भी मौसम खराब रहने का और साथ ही भारी बारिश का अलर्ट जो है himachal pradesh में जारी किया गया है। तो ऐसे में आज भी एहतियात बरतना होगा और इसके बाद भी बारिश की आशंका जताई है। यानी कि ये जो आफत अभी इस समय आसमान से बरस रही है, ये अभी खत्म होने वाली नहीं है।
दीपशिखा बिल्कुल सही कह रहे हैं। मंडी जिला सहित himachal pradesh में मौसम विभाग द्वारा अभी भी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, लेकिन पिछले कल भी हमने देखा तो दोपहर के समय जो मौसम था बिल्कुल साफ था और रात के समय यहाँ पे हल्की फिर से बारिश हुई है। लेकिन अब राहत की बात सबसे बड़ी लोगों के लिए यह है कि आज सुबह से ही एक बार फिर से धूप यहाँ पे पूरी तरह से खिली है। लेकिन जो भी हो, लेकिन लोगों को अब राहत मिलने के आसार हैं। लेकिन कई जगह हालात अभी भी बदतर बने हुए हैं और कई जगह लोगों के घर ध्वस्त हो चुके हैं। लोगों को मतलब जीवन यापन करने के लिए काफी परेशानियां यहाँ पे झेलनी पड़ रही है जी।
बिल्कुल शुक्रिया नितेश तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।